जैन स्री क्रिश्न परमपिता परमात्मा की क्रिपा से आप सबी लोग अच्छी होंगे। जब हम लोग बिल्कुल सांत चित होते हैं, हमारा विचार बाहरी कुछित विचारों से खाली होता है, तब उस प्रभु की क्रिपा हमारे जीवन पर स्वयम ही वरसने लगती है, उस परमपिता परमात्मा, उस परमप्रभु का प्रेम हमारे जीवन को मिलने लग जाता है। एक छोटे से बालक को यही सिक्षय गुरु दे रहे थे और उसे ध्यान करना सिखा रहे थे। जीवन की अंतर गतिविद्यों को आंतरिक गतिविद्यों को गुरु उसे शमझाने का प्रयास कर रहे थे। भालक बड़ा ही बुद्धिमान, बड़ा ही ओजस्वी तेजस्वी गुरु की बातों को बड़े सांध तरीके से सीख रहा था, मगनता को प्राप्त हो रहा था। तभी कोई दोड़ते दोड़ते सुद्धोधन के पास पहुचा और कहा महराज आपने आचारे जिस उद्धिश्य के लिए लगाया है वो तो आज उद्धिश्य पूरा ही नहीं हो रहा है। कि दोड़न की अविलासी यह थी कि जो मेरा पुत्र है जो मेरा बेटा है जो नादान भालक था उसको आगे चलके महात्मा बुद्ध बना उसको बनाना चाहते थे भोगी विलासी राज्य कैसे करे राज जी के बारे में सीखे राज नीति आदी के वारे में जानकारी दिने यह रखा वह तो वहां पूरु रही नहीं हो रहा है और उनकी सुद्द्धन की इक्षा थी कि Megos वो वो कहीं है ऑचारे कोरेंगे साधू संत जी च Bishop ऑच जो सीखाने लगतायी च उबादों के जो बिल्ग जिए भूगी है, तब जोतिशाचार आये थे तो उन लोगों ने भविश्यवानी की कि या तो ये बच्चा आगे चलके बहुत बड़ा सम्राड बनेगा या फिर आगे चलके बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा सुद्धन जब पहुचने वाले होते हैं तभी गुरु अपने उस बालक से कह रहे होते हैं कि बेटा जीवन में अनुसासन को लाओ जीवन में जो भी वेक्ति अनुसासित होता है उसका जीवन स्वयमी फलता फूलता चला जाता है ये उंगलियां विख्री हुई हैं और यद पहुचते हैं कि सारे लोग बनवान बल्वान बने साथ सारे लोग जीवन में उत्कृष्टताओं को छुए तो अनुशाशित होना पड़ेगा जीवन के हर स्यमों को अनुडेयों को बड़े अनुसासन से लेना पड़ेगा ऐसी सिख्षा दे रही होते तो तक पौश्ते ह कहते हैं कि मुझे मच्छे को ड्यान कर वा रहें मैंने तो आपको रखा था बच्चे ऊपा राजनीति यादी की शिक्षा देने के लिए कि वह कहते है कि आप मुझे मत बताईए कि मुझे बच्चे को कैसे पढ़ाना आहिं कैसे नहीं नहीं होता है मैं इसे राज़ा बना चाता हूँ और और अप इसे क्या कर रहे है वो कह रहे हैं कि उन्होंने तुरंट उत्तर दिया कि मैं तो इसे अपने विक्तिकत जीवन का राज़ा बना चाता हूँ यूदि खुद पर राज़े करना सीखल गया तो पूरे संसार पे राज्य कर लेगा और यदि खुद में पर राज्य करना ने सीख पाया तो समझ लेना कि बाप ने राजा बना भी दिया तो भी पूरा गुड़ गोबर कर देगा सारा मिट्टी में मिला देगा अपर ऐसा कहते हैं कि यह आपकी शिख्षा है मुझे रास नहीं आ रही है आप चले जाएए और आप मिद्धशना लेजे उनका मैं दक्षणा नहीं लूँगा नजया क्यों दक्षणा नहीं लेंगे आप वो कहते हैं कि जब तक हम किसी कारे कुप पूर नहीं करते तर तक हम तो वो कहते हैं कि हम भी किसी आचारे से सिख्षा दिल्वा करके दिक्षिणा नहीं देंगे तो हम भी पाप के भोगी होंगे और यह पाप हम भी नहीं लेना चाहते हैं और यह राजा का आदेस था और आदेस का यदिपालन जो नहीं करेगा वह दंड़ का भागी होगा इसलिए उन्हें दक्षिना लेते हुए उदास भाव से चल दी तो जो राज गुरु थे उस राज जी के वो भी उनके साथ दर्वाजे तक उन्हें छोड़ में गिर जाता है और जोते Linux किता है कि गुरु देव आप हमें चोड़के जा रहे हो ऊपहां की विना जीवन का या कौन प्रसक्त तो बड़े मुस्किल देने वाला एक सच्चा गुरु मिल पाता है यह बड़े प्रारब्द और बड़े संस्कारों की बात है गुरुदेव और आप मुझे छोड़ के जा रहे हैं आप चले जाएंगे तो इस जीवन का क्या होगा गुरुदेव मैं आपको जाने नहीं दूंगा ऐसा कहके वह रोन को बड़े लग जाते हैं महात्मा बुद्ध, बच्हें ही ओते हैं रोने लग जाते हैं पूल उठ groundwater है उसे, महात्मा था कर देखो यह कि और जाय है इरसा मुद्वार को उसने घर का निर्मान का पीज Being are gonna निर्मान करने के बाद उसने अपने बच्चे ये उसमें अपने अट इए फिर अड़े फूटे चुटे चुटे चूजे teaching बेठे के देखा देखा करते थे चड्या बहुत दूर से उनके पोजनेकсть ने के आती रोज जाती रोज्य लेकि yapि suite और चाहनी पूरियरो जब टहलने आते थे तो बैटके देखा करते हैं छठियार歌 NBA और रोज उनके लिए कुछ न खाने के लिए लिए कुछ न कुछ खाने के लिए यह प्रक्रिया बहुत दिनों तक चलती रही और वो कभी जीवन में उड़ने का नाम ही नहले एक दिन चिडिया ने क्या किया कि अपने चौच से मार मार के उस पूरे घोसले को नीचे गिरा दिया जब नीचे गिरे तो लगे चीक ने और चीक करके बहुत प्रयास करने के बाद 5-10 मिनिट वो छोटे से पेड़ के डाली पर बैट पाए फिर वो प्रयास किया फिर उड़ करके बैठ गई थी उसने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और यह करते रहे और एक समय ऐसा आया दो-चार घंटों में कि वह बहुत बड़ी उची-उची उडान भरने लग गए क्यों क्योंकि उस समय तक निकम में बने बैठे थे वह जीवन में कुछ करना नहीं चाहते लेकिन जब उनके सामने स्थिति आई तो नहीं करके दिखाया मात्मा बुद्ध इसी प्रकार मैं भी अब आपका साथ छोड़ रहा हूं और आपको भी जीवन में अपने जीवन का निर्माण अपने जीवन का विकास जो मैंने अभी तक ज्ञान दिया उस ज्ञान को लेकर करके अपने जीवन को प्रकास में करो और संसार को एक नई किरण को प्रदान करो महत्मा बुद्ध के आसु नहीं रुक रहे होते हैं वो कहते हैं गुरदेव यह बहुत अच्छी कहानी सुनाई आपने लेकिन मैं चिडिया तो नहीं हूं मैं आपने गुरदेव को कहीं नह महत्मा बुद्ध सीधे बैटते हैं और उस मंत्र का जाप करते हैं और उसी छण गुरु चले जाते हैं और उनके अंदर एक ग्यान का प्रकास की एक किरण जगती है जोने जीवन बहुत उची सिक्छा देती है कि गुरुदेव का कहने का मतलब है कि प्रकास की किरणे तो म जीवन में पश्टताएं तो मिल चुके किस छेत्र में आगे बढ़ना है गुरु ने ध्यान की एक विजी तो बताई दी है अब इसी छेत्र में अपने जीवन का अगरसित करना है और वहीं से प्रकास की किरण लेके महत्मा बुद्ध ने अपने जीवन को इतना धन्धान ने करते हैं हो सकता है गुरु की डांट के पीछे प्रेम चुपा हो जिस प्रकार चिडिया को देखा अपने चिडिया ने बच्चों को खुद नीचे गिरा दिया और पीछे मुगर के बैठ गई लेकिन उसके पीछे यह पता था कि यह इसी तरीके से एक उच्छी उडान को भ कि इनी के प्रतिश्रद्दा इनी के भाव इनी के प्रतिभाव इनी का मनन इनी का चिंतन इनी को अपने जीवन में उत्तम आदर्स मान करके एक सही माता पिता एक सही गुरु को अपने जीवन में आदर्स मान के जीवन को प्रसस्त करो और एक प्रकास की किरण लेकर के अप आपकी उन्नती हो और आपके परिवार की उन्नती हो समाज की उन्नती हो आपके बेटे आपकी पुत्र आपकी पुत्रियां सभी लोग उन्नती को प्राप्त हो और आप भी जीवन में उन्नती करें और यही मनुकामनाएं हैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि जीवन में आपके भी प्रकास की किरिण जागरित हो और आप भी उचे आदर्सों को छुएं और जीवन में उन्नती को प्राप्त हों और इस कहानी के माध्यम से अपने भी जीवन को परिवर्तित करने का प्रयास करें इतना ही कहके मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं जैस्री कृष् झाल